नमस्कार, स्वागत है आप सभी का विजन एजुकेशन कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ कृपा शंकर शर्मा। आज बात हो रही है नतीजों को लेकर। जी हां, बारहवीं के नतीजे आ गए हैं। इससे पहले बारहवीं कॉमर्स साइंस के नतीजे आए, अभी आर्ट्स के नतीजे आए हैं। दसवीं के नतीजों को लेकर भी जो होप सामने आई है, जो उम्मीदें सामने आई हैं, वो अपने आप में कहीं ना कहीं जो नई पीढ़ी है उसके लिए उत्साहवर्धक है। नतीजों के बाद में किसी को खुशी मिली, किसी के लिए कुछ निराशा भरे पल भी रहे। लेकिन इन परीक्षाओं के बाद में आपका करियर कैसा रहेगा, आगे आपको कैसे बढ़ना है, पॉजिटिव आपको कैसे रहना है और जो नतीजे आए उनको लेकर क्या स्थितियां बन सकती हैं, तमाम पहलुओं को लेकर बात करेंगे। और इसके साथ ही मनोवैज्ञानिक बदलाव क्या होते हैं उनके ऊपर भी चर्चा की जाएगी। आप कैसे लगातार सक्सेस हो सकते हैं इसको लेकर भी टिप्स आपको इस पूरे कार्यक्रम में मिलेंगे। सबसे पहले आपका परिचय करवा देता हूं। खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ में मौजूद हैं स्टूडियो में, सहायक आचार्य एसएमएस से धर्मदीप सिंह जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। और इसके साथ ही वरिष्ठ पत्रकार, वरिष्ठ सहयोगी राखी हजेला जी भी इस वक्त कार्यक्रम में मौजूद हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
लंबे समय से एजुकेशन बीट आप देख रही हैं, एजुकेशन क्षेत्र से जुड़े हुए तमाम पहलुओं को बारीकी से फील्ड में जाकर आपने देखा है, समझा है, परखा है। जो विद्यार्थी हैं, अभ्यर्थी हैं, उनके हाव भाव को समझा है, उनकी परेशानियों को जाना है। तो ऐसे में आज की चर्चा में आपकी राय भी बेहद महत्वपूर्ण होगी। शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जो नतीजे घोषित हुए हैं उनकी बात करना चाहूँगा। राखी जी, बारहवीं के नतीजे आए हैं, एक बार फिर से लड़कियों ने बाजी मारी है और फिर से लड़कों से आगे निकले हैं, चाहे आर्ट्स की बात हो या इससे पहले सीबीएसई बोर्ड एग्जाम्स की बात हो। फिर से क्या कहेंगे आप इनके प्रदर्शन को लेकर?
बिल्कुल, एक्चुअली क्या है, लड़कियाँ जो है वो हमेशा हर क्षेत्र में आगे रह- रहती है।
जी।
इस बार का जो रिजल्ट आया है, पहले भी रिजल्ट आए, पिछले मतलब कई सालों के अगर हम रिजल्ट की बात करें, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड हो या राजस्थान बोर्ड हो, हर परीक्षा में हर रिजल्ट में लड़कियाँ लड़कों से आगे ही रही है।
हम्म।
वो अलग बात है कि लड़कियों को सेकेंडरी माना जाता रहा है, लेकिन ऐसा है नहीं, लड़कियों ने अपनी जो योग्यता है वो साबित की है।
जी।
इस बार के रिजल्ट में भी साबित की है, इससे पहले भी लगातार करती रही है। ना सिर्फ बोर्ड एग्जाम में बल्कि अगर हम करियर के और भी एस्पेक्ट में देखें, फील्ड्स में देखें, हर जगह लड़कियाँ ने अपनी श्रेष्ठता साबित की है।
हम्म। हम्म।
और वजह एक तो है भी, श्रेष्ठ होती भी है, मानसिक तौर पर भी, शारीरिक तौर पर भी वो उन्होंने अपने आप को स्ट्रांग बनाया, मानसिक तौर पर तो होती ही होती है।
जी। जी। हम्म।
और इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो, जो मैंने ऑब्जर्व की वो उसमें एक तो पेरेंट्स की मानसिकता में बदलाव हुआ है। एक टाइम था जब वो पेरेंट्स बच्चे लड़कियों को आगे पढ़ने के लिए नहीं भेजते थे, घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था।
बिल्कुल। हम्म।
अ, उसमें मानसिकता में बदलाव आया, उसकी वजह से लड़कियां आगे बढ़ रही है। और दूसरा जो है एस्पेक्ट वो ये भी है कि अभी भी कुछ फैमिलीज़ या कुछ घर ऐसे हैं जहाँ पर लड़कियों को एजुकेशन के लिए नहीं भेजा जा रहा या बहुत ज़्यादा उनको पढ़ने के लिए नहीं भेजा जा रहा।
जी।
तो उन लड़कियों के मन में जो स्कूल जा रही है उनके मन में कहीं ना कहीं ये चीज़ है कि अगर उनको फ्रीडम नहीं मिल रही, वो जो चाहती हैं, जिस क्षेत्र में आगे जाना चाहती है, पेरेंट्स नहीं दे रहे, तो वो खुद अपने आप को उस लेवल पर लेकर आने की कोशिश कर रही हूँ।
हम्म। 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 बिल्कुल।
अंदर का जो उनका गुस्सा या जो है आक्रोश है वो इस तरह से निकल कर आ रहा है।
हम्म।
ये चीज़ भी है, उस वजह से भी लड़कियाँ लगातार आगे बढ़ रही हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुभकामनाएं उन तमाम विद्यार्थियों को जो सफल हुए हैं और अच्छे नंबरों से पास हुए हैं, मेरिट में आए हैं, और इसके साथ ही उन्हें भी बहुत सारा हौसला हम देना चाहेंगे जो कहीं ना कहीं पीछे उनके रिजल्ट में कमी रह गई या कुछ निराशाजनक रिजल्ट उनका आया है, उन्हें भी हिम्मत रखनी है, उन्हें भी आगे बढ़ना है। हो सकता है अगली बार आप और भी अच्छा प्रदर्शन करें और इन सब से आगे निकल जाएं। धर्मदीप सिंह जी, आपके पास आना चाहूँगा। सबसे पहले तो इन नतीजों को लेकर मैं राय जानना चाहूँगा। जैसा कि राखी जी ने कहा कि पॉजिटिव सेंस में ये बच्चियाँ आगे बढ़ी हैं और जितने मौके इनको मिले हैं हर बार परचम लहराया है। कितना आप इसे पॉजिटिव मानते हैं, किस तरीके से इन नतीजों को देखते हैं आप?
जी बिल्कुल। आज के ज़माने में जो है पेरेंट्स के साथ साथ स्कूल्स का और सोसाइटी का एज एज ए होल हम देखें तो बच्चियों की एजुकेशन को लेकर के नज़रिया भी बदलता जा रहा है। पहले जिन फील्ड्स के अंदर जो है महिलाओं को ख़ास तौर पर जाना अच्छा नहीं माना जाता था, आज उन सभी जगह हम देखते हैं कि चाहे वो राज्यकर्मी के स्तर पर हों, चाहे दूसरे प्रोफेशंस हों, महिलाएँ काफ़ी अच्छा कर रही हैं और एक्चुअली लीड कर रही हैं काफ़ी अच्छे से ग्रुप्स को। तो ये एक, एक करियर का एक सबसे प्रारंभिक सोपान है कि अगर बारहवीं के नतीजों में भी अगर महिलाएं सब बच्चियां जो है सबसे अच्छा कर रही हैं तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि यही लड़कियां आगे जा कर के बड़ी बड़ी कंपनियों की सीईओ भी बनती हैं या फिर जो विभाग विभिन्न विभाग हैं उनको भी लीड करती हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो काफ़ी जो रेजिलियंस है जो हम देखते हैं वो महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलता है।
हम्म, हम्म,
एक जो है स्त्री है अपने जीवन में सभी प्रकार के आयाम हैं उनके साथ में डील करती है, चाहे वो घरेलू जिम्मेदारियां हों, चाहे वो स्वयं की और घर वालों को सपोर्ट या केयर हो, वहीं करियर में भी अगर वो एक्सेल कर रही हैं तो एक काफ़ी सराहनीय बात है।
हम्म, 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 हम्म। या, यानी कि कहने का मतलब है कि कहीं ना कहीं उन पे एक दबाव ये ज़रूर रहता है कि आपको प्रदर्शन अच्छा करना है, आपको कहीं ना कहीं नतीजे पॉजिटिव ही देने हैं। इस सेंस में मनोवैज्ञानिक दबाव में प्रदर्शन ज़्यादा अच्छा होता है, क्या ये भी इसका एक आप कारण मानते हैं?
मनोवैज्ञानिक दबाव आ, मेरा मानना है कि सभी व्यक्तियों पर होता है, चाहे वो लड़कियां हों चाहे लड़के हों।
हम्म, हम्म,
पर यहाँ पर आपकी जो रेजिलियंस है, आपकी को आप किस तरह से चीज़ों को अच्छे से प्लान करते हैं वो इम्पोर्टेंट हो जाता है और कैसा आपको फैमिली का सपोर्ट मिल पा रहा है।
जी। हम्म, हम्म,
तो आज के समय में परिवार का जो सपोर्ट है वो काफ़ी अच्छे से जो है मिलता है, वो एनकरेज करते हैं आगे बढ़ने के लिए।
ये मायने रखता है। जी।
तो इसका बहुत बड़ा रोल है कि पेरेंट्स, टीचर्स और पीयर ग्रुप्स जो हैं आपके फ्रेंड्स हैं वो किस तरह से जो है आपको प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में या उनका फेस करने में, उनका सामना करने में जो है मदद कर पा रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। ऐसे में नतीजे तो सामने हैं, अब ऐसे में नतीजों के बाद में आगे क्या, यानी कि नतीजे जो सामने आते हैं उनसे कितना पॉजिटिव कितना नेगेटिव, अगर जो पास नहीं हो पाए हैं उनके लिए क्या होना चाहिए, क्या सही क्या गलत हो, उनके लिए क्या आपको लगता है धर्मदीप जी कि आगे अब उनके लिए फ्यूचर क्या है, आगे का फ्यूचर प्लान कैसे करना है उनको?
हाँ, आ, मैं सबसे पहली चीज़ तो ये बताना चाहूँगा कि जैसे ही नतीजे आते हैं, रिपोर्ट कार्ड सबसे पहले पेरेंट्स के हाथ में या बच्चों के हाथ में जैसे ही आ जाता है, तो आ, हर पेरेंट जो है अपने बच्चे से यही उम्मीद करता है कि वो अव्वल आए, और हर बच्चा अपने पेरेंट्स की आंखों में जो है अपने लिए गर्व की अनुभूति देखना चाहता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो सबसे पहली बात यह है कि सभी पेरेंट्स को मेरा ये संदेश है कि नतीजा यदि आपकी अपेक्षा के अनुरूप नहीं भी आया है तो भी आप तुरंत से उस पर प्रतिक्रिया देने से बचें।
हम्म, जी।
बजाय तुरंत प्रतिक्रिया देने के आप ये समझने का प्रयास करें कि हो सकता है कि जो आपकी हताशा है उतना ही हताश आपका बच्चा भी है, और एक अभिभावक होने के नाते आपकी ज़िम्मेदारी अपने बच्चे के साथ में सिर्फ सफलता के वक्त पर होने की नहीं है, बाकी वो हताश फील करे या असफल हो तब उसको सपोर्ट करने की ज़िम्मेदारी भी आपकी है।
हम्म, हम्म, यानी प्रतिष्ठा का सवाल आजकल लोग बनाते हैं तो प्रतिष्ठा का सवाल उसे न बनाए।
जी बिल्कुल।
जी।
यहाँ पर आप उसको ये फिगर आउट करने में मदद कर सकते हैं कि जो है वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से ही जो है सब्जेक्ट्स है उनको रीड कर रहा है या नहीं कर रहा है, या उसके इंटरेस्ट कुछ डिफरेंट है, है कि नहीं।
हम्म,
देखिए कि अगर सभी बच्चे अगर डॉक्टर या इंजीनियर होते तो मुझे लगता है कि हमारे पास में जो इतने बड़े बड़े स्पोर्ट्स पर्सन हैं जो जिन्होंने ग्रेटनेस को अचीव किया है, वो हमारे पास में नहीं होते।
हम्म,
तो हमें हमेशा करियर के दूसरे ऑप्शंस को भी एक्सप्लोर करना चाहिए, क्योंकि सभी बच्चे एक जैसे नहीं होते हैं।
हम्म,
कोई आ, किसी एक चीज़ में अगर एक्सपर्टीज़ रखता है, इंटरेस्ट रखता है, तो कोई दूसरी चीज़ में, कोई मैथ में अच्छा होता है, कोई इंग्लिश में अच्छा होता है, कोई क्रिकेट में अच्छा होता है, तो फिर कोई जो है एक अच्छा पेंटर भी हो सकता है, किसी की राइटिंग स्किल्स भी अच्छी होती हैं।
हम्म।
तो उनके इंटरेस्ट के हिसाब से हमें उन्हें करियर ऑप्शंस जो हैं एक्सप्लोर करने का एक मौका हमेशा देना चाहिए और उसके अंदर हमें उनको सपोर्ट करना चाहिए ताकि वो जो है अपना बेस्ट जो है अपने पोटेंशियल के हिसाब से उसमें परफॉर्म कर पाएँ।
बिल्कुल सही है आपने कहा कि ऑप्शन बहुत सारे आगे होंगे फ्यूचर को लेकर भी, तो ऐसे में अभिभावकों की जिम्मेदारी बहुत बड़ी हो जाती है। बच्चों का नतीजे कैसे आए, अगर वो मेरिट में आते हैं तो भी बहुत ज़्यादा आपको उत्साहित होकर उनको बहुत ज़्यादा बड़ी बातें नहीं बोल देनी है, और अगर उनके नतीजे अच्छे नहीं आते हैं तो भी आपको बहुत ज़्यादा निराशा नहीं लेनी है, आपको प्रतिष्ठा का सवाल वहाँ पर नहीं बना देना है। धर्मदीप सिंह जी का कहने का मतलब यही था, ये समझा रहे हैं आपको इसी बात को लेकर कि पॉजिटिव सेंस में आप आगे बढ़ें, क्योंकि आपकी भूमिका बहुत बड़ी है। बच्चा पूरे साल मेहनत करता है, एक विद्यार्थी, एक अभ्यर्थी पूरी साल मेहनत करते हैं, उसके बाद में फिर रिजल्ट जो है उसमें आपकी भूमिका बहुत बड़ी हो जाती है कि अब आप आगे उससे कैसे बढ़ाते हैं, उससे कैसे मोटिवेट करते हैं ताकि अब इस नतीजे के बाद में फ्यूचर में वो नतीजा इसको काम आ सके और आगे बढ़कर इन नतीजों के अकॉर्डिंग ये अपने फ्यूचर को प्लान कर सकें। राखी जी, इसी मुद्दे को आगे बढ़ाता हूँ। जैसा कि धर्मदीप जी बोल रहे थे कि अभिभावकों की जो जिम्मेदारी है वो बड़ी हो जाती है, कहीं ना कहीं उन लोगों को भी समझना होगा कि रिजल्ट आता है तो उसके बाद में जो उनके एक्सप्रेशन है वो बहुत मायने रखते हैं। जब हम बात करते हैं करियर को लेकर, जब हम बात करते हैं ट्वेल्थ के एग्जाम्स को लेकर, रिजल्ट्स को लेकर, ये एक ऐसी कड़ी होती है लाइफ की, ये एक ऐसा पड़ाव होता है जिसके लिए हर विद्यार्थी अपनी पूरी ताकत झोंक देता है, क्योंकि आगे उसे बहुत कुछ करना है, उसके ऊपर डिपेंड करता है बारहवीं के नतीजे, जब वो ग्रेजुएशन में एडमिशन के लिए जाएगा, अच्छे किसी भी इंस्टीट्यूट में एडमिशन के लिए जाएगा। तो ऐसे में करियर काउंसलिंग कितने मायने रखती है, क्या इसके लिए कुछ अच्छे ऑप्शंस हैं यहाँ पर? हम राजस्थान की बात करें तो, हम राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से बात करें तो यहाँ करियर काउंसलिंग को लेकर क्या स्थितियाँ इस वक्त मौजूद हैं?
जी। जी बिल्कुल प्रश्न कर जी, क्योंकि करियर काउंसलिंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चा जब टेंथ या ट्वेल्थ का रिजल्ट उसका आ रहा है, उसके बाद बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स, ऐसे बच्चे हैं जो ये डिसाइड नहीं कर पाते कि उनको किस स्ट्रीम में जाना है या आगे उनको आ, किस लाइन में, किस फील्ड में उनको करियर बनाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन बच्चों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि पेरेंट्स के की एक्सपेक्टेशन एक अलग है, बच्चा शायद कुछ और करना चाहता हो, वो अपने आप को लेकर वो क्लियर नहीं हो पाता, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि करियर काउंसलिंग उनकी की जाए।
हम्म।
अगर हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में एकमात्र राजस्थान यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर एक करियर काउंसलिंग का ऑप्शन हमारे पास मिलता है। उसके अलावा गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कहीं भी कोई आ, कोई काउंसलिंग सेल नहीं खोली गई है, जबकि ये बात हुई थी काफ़ी सालों से ये चीज़ चल रही थी कि काउंसलिंग सेल स्कूल कॉलेज में हर कॉलेज में होनी चाहिए, लेकिन इस तरह का कोई ऑप्शन प्राइवेट कॉलेजों की बात करें तो एक अलग बात है, लेकिन वैसे सरकारी कॉलेजेस के अंदर इस तरह का कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म।
एक राजस्थान विश्वविद्यालय में ज़रूरी काउंसलिंग सेल खुली हुई है, वहाँ पे स्टूडेंट्स जाते हैं बड़ी संख्या में। अभी भी जो जैसे रिजल्ट आया तो काफ़ी बच्चे हैं जो वहाँ जा रहे हैं और वहाँ पर उनकी प्रॉपर काउंसलिंग की जाती है, उनको बताया जाता है, पेरेंट्स को भी बुलाया जाता है साथ में और उनकी वहाँ काउंसलिंग की जाती है। फिर उनको एक बता ये सजेशन दिया जाता है कि उनको किस फील्ड में बच्चे को भेजना चाहिए या, या कहाँ पर उनको एडमिशन दिलवाना चाहिए। हालांकि होना हर कॉलेज हर स्कूल के अंदर इस तरह के काउंसलिंग सेल खोली जाए तो बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट रहेगी और उनको जो एक दिशा है वो मिल पाएगी उनके करियर को लेकर के। ये कमी कहीं ना कहीं बनी हुई है अभी भी।
बिल्कुल, यानी गुंजाइश बहुत है अभी करने के लिए, गवर्नमेंट के लिए भी बहुत सारे काम हैं। उसके साथ ही कहीं ना कहीं जो एनजीओज हैं, जो सामाजिक संगठन हैं, उनको भी आगे आना चाहिए और जो बच्चे हैं उनके भविष्य को लेकर कहीं वो जो अगर कहीं उनमें कन्फ्यूज़न क्रिएट हो, कहीं वो इन समस्याओं से उलझें कि आगे क्या करना है, तो ऐसे में उनकी भूमिका बहुत बड़ी हो सकती है। सामाजिक संगठन भी इसमें आगे आ सकते हैं और इन युवाओं के लिए, इन बच्चों के लिए काफ़ी कुछ कर सकते हैं करियर काउंसलिंग के रूप में। धर्मदीप जी, आपके पास मैं वापस आना चाहूँगा। इसी पूरे मसले से जुड़ा महत्वपूर्ण एक सवाल मैं इसमें रखना चाहूँगा कि देखिए, सफलता मिलना बेहद महत्वपूर्ण होता है, उसके पीछे बहुत ताकत लगती है, बहुत मेहनत लगती है, बहुत प्रयास लगते हैं, सिर्फ एक अभ्यर्थी के नहीं, उसके पूरे परिवार के।
लेकिन सफलता में निरंतरता कैसे पाई जाए, ये मेडिकल टर्म्स में कितनी हेल्पफुल हो सकती है, इसके लिए क्या कोई जरिया है, इसका कोई तरीका है?
जी बिल्कुल, मैं इसी चीज़ पे बात भी करना चाह रहा था।
जी।
कोई भी सफलता अधूरी है अगर उसमें सततता नहीं मिले।
जी।
तो एक सक्सेस जो होती है वो हमेशा स्टेप वाइज मैनर में होती है।
हम्म।
आप किसी लार्जर गोल की तरफ बढ़ रहे होते हैं और उस लार्जर गोल को अचीव करने के लिए आपने जो छोटे-छोटे बीच में स्टेप्स हैं वो लेने होते हैं। आ, तो आ, अगर हम अभी जैसे ट्वेल्थ रिजल्ट्स की बात करें तो इनमें अगर आप सफल हुए हैं तो ये आपकी जो एक जैसे साइंस के स्टूडेंट्स हैं, कोई कोई इंजीनियरिंग करना चाहता है तो कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कॉमर्स के हैं कोई जो सीए बनना चाहता है, तो ये आपके उन लार्जर गोल्स की तरफ लिया गया आपका पहला कदम है। आपको रिफ्लेक्ट करना होगा खुद पे, इंट्रोस्पेक्ट करना होगा कि आपने ऐसा क्या किया कि आप इस सक्सेस को अभी अचीव कर पाए हैं। अगर हम ज़्यादातर देखें तो इस तरह से जो बच्चे सफल होते हैं उनके पीछे एक पूरा टीम वर्क होता है, उनके टीचर्स का, उनके पेरेंट्स का, आ, उनके जो है पीयर्स का। ग्रुप स्टडी वो लोग करते हैं, हमने देखा है। और साथ में जो क्वालिटी ऑफ स्टडी होती है उनकी वो ज़्यादा अच्छी होती है, बजाय इसके कि वो दिन रात उसी में लगे रहते हैं और उन, उसके वजह से अपने खाना पीना या फिर है ना अपना सोना है, एक्सरसाइज है, उसको कॉम्प्रोमाइज़ करते हों। तो आप हमेशा अपनी बॉडी का ध्यान रखें, अपने शरीर का ध्यान रखें, तो आपका मानसिक स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, आपका कंसंट्रेशन अच्छा होगा और आप ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर पाएंगे।
बिल्कुल।
एक कॉन्फिडेंट व्यक्ति जो होता है वो ज़्यादा अच्छे से आगे की अपनी प्लानिंग कर पाता है। तो अगर आप अपने सोशल रिलेशनशिप्स को भी बराबर अच्छे से टाइम देंगे तो जो है आप एक सीमित समय में एक बहुत अच्छी क्वालिटी स्टडी कर सकते हैं और उससे कॉन्फिडेंस गेन करके जो है आप आगे के लिए और अच्छे से जो है अपना फोकस अपने गोल की तरफ रख सकते हैं।
सर आपके पास मैं आना चाहूँगा। डॉक्टर साहब, अगर रिजल्ट, अगर नतीजे निराशाजनक हों तो फिर क्या, फिर उपाय क्या, उसका भी आप हल ज़रूर बताएं।
जी बिल्कुल। आ, अगर हम अलग-अलग स्तर पे इस चीज़ की बात करें कि कोई भी बच्चा है उसके आशा के अनुरूप उसके रिजल्ट्स नहीं रहे हैं, आ, वो अंडर परफॉर्मर रहा है या बाई चांस फेल हो गया है, तो ऐसी स्थिति में उसका कॉन्फिडेंस बड़ा गिर जाता है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
आ, आ, जो बच्चे स्पेशली अपनी लाइफ में हमेशा हाई परफॉर्मर्स रहे हैं और अचानक से उनकी जो रिजल्ट्स हैं उनके अकॉर्डिंग नहीं है, तो आ, आ, वो अचानक से बिखर जाते हैं।
हम्म, हम्म,
ऐसे में ज़रूरी ये होता है कि आ, उनके आसपास के लोग हैं, चाहे वो टीचर्स हैं उनके, चाहे उनके पेरेंट्स हों, चाहे उनके फ्रेंड्स हों, वो लोग थोड़ा सा सतर्क रहें और बजाय रिजल्ट्स पे बहुत ज़्यादा बात करने के सिर्फ उनके साथ रहने का प्रयास करें।
जो है पेरेंट्स हैं वो ये ज़िम्मेदारी लें कि जो है अपने बच्चे के जो है क्या क्या हॉबीज़ हैं, क्या क्या इंटरेस्ट हैं, उनको एक्सप्लोर करें, थोड़ा उनके साथ में वक्त बिताएं, चाहे उसके पसंद की किसी जगह पर घूमना हो या किसी पसंदीदा कैफ़े में जाना हो या किसी पर्टिकुलर स्पोर्ट्स हॉबी के अंदर उसके साथ में इंडल्ज होना हो।
जी। हम्म। हम्म।
सिमिलरली अगर हम व्यक्तिगत स्तर पे बात करें तो ऐसे बच्चों को ये ध्यान में रखना चाहिए कि ये जो है आपके करियर की शुरुआत भर है और जो है ये आखिरी नतीजा नहीं होकर के एक शुरुआत है, तो यहाँ से आपके पास में हमेशा बिल्ड करने का स्कोप है।
बिल्कुल। हम्म।
अभी जो है एक आधारशिला है आप वो रख रहे हैं और आपको अगर अपनी खामी है या फिर वो जो भी आपकी तैयारी में कमी रह गई या फिर अगर आपने कोई करियर चॉइस आपको लग रहा है गलत भी बना ली, तो ये आपके पास में एक सही मौका है दोबारा इस चीज़ पे विचार करने का कि क्या आप इसी सब्जेक्ट के साथ में या इसी करियर ऑप्शन के साथ में आगे बढ़ना चाहते हैं या यहाँ पर जो है आपको एक दूसरी राय लेने की आवश्यकता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ऐसे में मैडम ने जो बताया कि करियर काउंसलिंग एक अच्छा ऑप्शन है जिसके लिए आप जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
थोड़े दिन के लिए रिजल्ट्स को साइड में रख करके आप अपने जो है रूटीन पर ध्यान दें, सही समय पर खाना, सही समय पर उठना, सही समय पर सोना, ठीक है।
हम्म।
एक ही जगह बैठे-बैठे आप जो है आप आइसोलेट ना हो लोगों से, आप बाहर जाएं, व्यायाम करें और जो है अपनी बातों को ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप जैसा महसूस कर रहे हैं वो अपने करीबी लोगों से शेयर करें।
हम्म। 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 जी।
आ, ये अपने आप में एक ऐसा प्रोसेस है जिससे आपकी एंग्जाइटी कम होती है, कैथार्सिस होता है, आप वेंट आउट कर सकते हैं अपनी चीज़ों को। तो आ, ये इनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप धीरे-धीरे जो है आपकी क्लैरिटी आएगी कि आप आगे क्या करना चाहते हैं और आप के अंदर जो है जो सपोर्ट है उसके साथ में जो है आपका कॉन्फिडेंस भी थोड़ा बढ़ेगा और आप आगे के लिए अच्छे से प्लान कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। छोटी-छोटी बातें हैं, छोटे-छोटे तरीके हैं, पर जीवन में बहुत उपयोगी साबित होते हैं। कोई भी हार, कोई भी असफलता आपके करियर को या फिर आपकी ज़िंदगी को नहीं बदल सकती। आप बड़े-बड़े लोगों का जब उदाहरण देखेंगे, उनकी सफलता को देखेंगे, तो आप उसके पीछे संघर्ष को भी देखें। सिर्फ सफलता ही मायने नहीं रखती, उस व्यक्ति का संघर्ष भी बहुत मायने रखता है। सीखने के लिए संघर्ष बेहद ज़रूरी है। तो ऐसे में सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट हम लोगों का देख के फिर उनसे इंस्पायर होके और फिर उसको अपने ऊपर कॉपी कर लें या खुद के ऊपर बर्डन बना दें, ये बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है। आप लोगों की सफलता ज़रूर देखें, लेकिन उसके पीछे उनका संघर्ष देखें, वो समय देखें जो उन्होंने दिया है, उसके बाद में आप आगे बढ़ें, आपको भी सफलता मिलेगी अगर तनाव हो, अगर ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है तो। राखी जी, मैं आपके पास आना चाहूँगा। इस पूरे प्रोसेस के लिए पत्रिका हमेशा से ही सहयोगी भी रहा है। पत्रिका प्लेटफॉर्म के जरिए जन सरोकार के मुद्दों को हम उठाते रहे हैं और लोगों के लिए हेल्पफुल भी पत्रिका प्लेटफॉर्म रहा।
और इसका सबसे अच्छा उदाहरण मैं पाई को मानता हूँ। पाई जो हर साल आयोजित किया जाता है, कितना आपको लगता है उपयोगी रहा है? क्योंकि सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट मायने नहीं रखता, बाकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो भी इंसान को निखारती है, बच्चों को निखारती है।
जी बिल्कुल, देखिए पाई की तरफ से हर साल पाई इन एजुकेशन के तहत आ, कई तरह के जो है एक्टिविटीज़ की जाती है, खासतौर पे जो स्कूल के बच्चे हैं, छोटे-छोटे बच्चे हैं, स्कूल के बच्चे हैं, कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए अलग-अलग तरह के प्रोग्राम्स डिज़ाइन किए गए हैं।
हम्म।
उसके अलावा हम लोग समर कैंप लगाते हैं, समर कैंप अभी भी पा-, पाई का समर कैंप चल रहा है, उसमें बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जो ऐसे जो स्टूडेंट्स के लिए हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपका कर-, जो रिज़ल्ट है उस तरह का नहीं रहा जो आप चाह रहे थे, थोड़ा माइंड डाइवर्ट करने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
पेरेंट्स उन बच्चों को इस तरह के कैंप्स में भेज सकते हैं जहाँ उन बच्चा काफ़ी कुछ नई चीज़ें सीखेगा, नई स्किल उसके है वो डेवलप होंगी, वो सारी चीज़ें जो है उस बच्चे की ग्रोथ में ओवरऑल पर्सनालिटी भी उसकी ग्रूम करेगी और साथ में हो सकता है करियर के लिए भी कहीं ना कहीं उसको एक नई लाइन मिल जाए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि बी ए एल एल बी की ही डिग्री ली जाए।
हम्म।
बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं जो अभी अवेलेबल है, स्किल, क्योंकि सरकार भी स्किल की बात करे, स्किल डेवलपमेंट की बात करे, रोज़गार पर शिक्षा की सरकार लगातार बात करिए, तो इस तरह के वो कोर्स अटेंड करता है उससे उसको एक नई दिशा मिलेगी और उसके बाद वो आगे जाके किसी भी स्कू-, किसी भी कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में इस तरह के एडवांस कोर्सेज के लिए डिप्लोमा कोर्सेज बहुत सारे हुए, वेब डिज़ाइनिंग के हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड काफ़ी सारे कोर्सेज हैं जिनमें किसी भी कोर्स में वो एडमिशन ले सकता है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
ज़रूरी नहीं है कि वो एक पर्टिकुलर किसी डिग्री कोर्स में ही एडमिशन ले।
हम्म, हम्म।
इस तरह के ऑप्शन भी है, वो पाई ये सारी चीज़ें हमें प्रोवाइड करवा भी रहा है।
तो जिन्होंने ब-, दर्शकों को आप ये भी बता दें राखी जी, जिन्होंने पाई में रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया वो कैसे करवा सकते हैं, उसका भी जरिया बता दें उन्हें।
जी बिल्कुल, पाई का, का भी जो है रजिस्ट्रेशन चालू है और पत्रिका की जो ऑनलाइन वेबसाइट है उस पर भी ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कर सकते हैं और यहाँ का जो डिपार्टमेंट जो ओवरऑल इवेंट का ये पूरा देख रहा है उनसे संपर्क करके भी इसमें जो है रजिस्ट्रेशन है वो बहुत आसानी से किया जा सकता है।
आपकी किस्मत आपके हाथों में है, आपको बनानी है, आपको मेहनत करनी है। हाँ, बाकी जो पॉजिटिव सेंस है वो आपके साथ में जुड़ते चले जाते हैं जब आप खुद पॉजिटिव रहते हैं। आपको आगे बढ़ना है, आपको कोई नहीं रोक सकता। पर बार-बार हम यही कहते हैं कि अपनी मंजिल से ना भटकें, आप उस रास्ते को ना छोड़ें जो आपको सफलता की ओर ले जाता है, एक ज़रा सी असफलता के पीछे। अ, धर्मदीप जी, आपके पास मैं वापस आना चाहूँगा।
जी।
हम बात कर रहे थे असफलता को लेकर जो नुकसान, खामियाजा जो उठाना पड़ जाता है, तो ऐसे में क्या तनाव जो है वो भी अलग-अलग स्टेज पे, अलग-अलग उम्र पे होता है, उनके लिए भी अलग-अलग, अ, जो क्राइटेरिया वो बना हुआ है। और, अ, जो डिप्रेशन का स्टेज है उसके शुरुआती लेवल पर ही हम पकड़ लें उसको, उसका पता चल जाए, उसका क्या ज़रिया है, और अगर नहीं पकड़ पाते हैं, स्टेज बहुत हैवी हो जाता है, ऐसे में क्या ज़रिया है, मेडिकल टर्म्स की अगर हम बात करें तो।
जी बिल्कुल, आ, ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय है। तो सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा, एक छोटे से स्कूल जाने वाले बच्चे से लेकर के एक वयोवृद्ध व्यक्ति तक स्ट्रेस किसी को भी हो सकता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
उसका जो मैनिफेस्टेशन है, उसके सिम्टम्स हैं, वो थोड़े से अलग होते हैं।
हम्म,
आज हम जो चर्चा कर रहे हैं वो जो है एग्ज़ाम फेसिंग चिल्ड्रन जो है, एग्ज़ाम में जो बच्चे जा रहे हैं उनकी बात कर रहे हैं।
तो सभी व्यक्तियों सभी की अगर हम बात करें, सभी का व्यक्तित्व अलग प्रकार का होता है, तनाव को सहन करने की क्षमता भी सभी की डिफरेंट होती है।
हम्म।
और सामाजिक और आर्थिक परिस्थितियाँ भी सभी की अलग अलग होती हैं। तो इन सभी को मिला करके जोड़ करके देखें तो आ, उनकी जो है ये तनाव सहन करने की जो क्षमता है, ये जो शक्ति है, इन सभी दबावों के कारण ये अलग अलग होती है।
जी।
तो ऐसे में कई लोग जो हैं छोटी मोटी परेशानियों से ही बहुत ज़्यादा हताश हो जाते हैं। तो कई ऐसे भी होते हैं कि जो बड़ी बड़ी परेशानियों में भी जो है उनसे निकलने के रास्ते ढूंढते हैं। तो जो बहुत ही सेंसिटिव लोग होते हैं उनके अंदर हम आमतौर पर ये देखते हैं कि ये डिप्रेशन या एंग्जाइटी के जो लक्षण हैं वो डेवलप होने लग जाते हैं। हमें आमतौर पर प्रयास ये करना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति अपनी जो सेल्फ केयर है, अपना ध्यान ठीक से रख पा रहा है, खान पान सही से कर रहा है, लोगों से बातचीत करता जा रहा है, कर रहा है नॉर्मली, तो वहाँ तक हमें उसको जो है सपोर्ट प्रोवाइड करते रहना चाहिए।
हम्म, हम्म।
साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड हो गया, उसको केयर, उसको ज़्यादा से ज़्यादा सुनना चाहिए।
जी।
लेकिन अगर हमें कभी ऐसा लगने लगे कि वो इतना ज़्यादा अपने आप को अलग थलग करता जा रहा है कि जिन चीज़ों में पहले इंटरेस्ट लिया करता था आ, वो उनसे बिल्कुल अब हट गया है, बिल्कुल एक ही जगह रहता है, बिल्कुल किसी से बातचीत करना भी बंद कर चुका है, या फिर उसके स्लीप का पैटर्न जो है वो अजीबो-गरीब हो गया है कि कभी भी सो जाएगा, कभी भी उठ जाएगा, कभी भी खा लेगा, आ, ऐसी चीज़ों में नकारात्मक बातें करने लग गया हो बा अपने प्रियजनों से कि अगर मैं नहीं रहूँगा तो कैसा रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो ऐसे में हमें थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है।
उस समय स- सचेत हो जाएं। जी।
आ, और आ, हमें चाहिए कि हम किसी न किसी एक्सपर्ट की एक ओपिनियन लें कि कहीं बच्चा जो है ये डिप्रेशन की तरफ तो नहीं जा रहा है और हम जो है कि क्या इसको विशेषज्ञ सहायता दिला सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, छोटे-छोटे सिम्टम्स हैं, आप इन्हें इग्नोर बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको लगता है आपके बच्चे की तरफ से ऐसे एक्सप्रेशंस हैं, ऐसे रिएक्शंस हैं, तो आप ज़रूर उसके ऊपर एक्शन लें और तुरंत किसी अच्छे डॉक्टर को आप दिखाएं, उन्हें अपनी जो बात है, अपनी जो समस्या है उसको साझा करें। बहुत हेल्पफुल होंगे, बहुत ज़्यादा मदद उसमें मिलेगी। देखिए, हार जीत लगी रहती है जीवन में, लेकिन सफल वही है जो उस हार से भी सीख जाए। यानी कि अगर कोई गलती हो जाती है तो उस गलती को आप ढूंढिए, उस सफलता के पीछे ना भागें, उस गलती को ढूंढिए और फिर आप सफल ज़रूर हो जाएंगे। इसके साथ ही एक और, जैसा कि आपने महत्वपूर्ण बात की कि अगर डिप्रेशन में रहते हैं तो पूरे जो दिन भर की दिनचर्या है उसी को ही कहीं ना कहीं हम डिस्टर्ब कर देते हैं। तो ऐसे में कि खान पीन भी इसका ऊपर प्रभाव डालता है। अमूमन हम देखते हैं कि परीक्षा के समय बच्चे वीक हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, खाना पीना कम कर देते हैं, उनके लिए क्या सलाह है?
आ, बच्चों के साथ साथ पेरेंट्स की भी हम देखें तो कई हम कई बार देखते हैं कुछ पेरेंट्स या कुछ बच्चे जो हैं जंक फूड को या फिर जो बहुत सारे कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं, इनको एनर्जी ड्रिंक्स के तौर पर लेते हैं और जो है इनका कंजम्पशन ज़्यादा बढ़ जाता है जो है स्ट्रेस के टाइम पर।
जी।
पर जो भी हम आ, हमारे पास में अवेलेबल एविडेंसेस हैं जिनके आधार पर अगर हम बात कर सकते हैं तो हमने देखा है कि ऐसे बच्चे ज़्यादा इरिटेबल होते हैं, बहुत ज़्यादा मूडी होते हैं और उनको कंसंट्रेशन करने में काफ़ी दिक्कत आती है। तो निश्चित रूप से आपके जो फूड की क्वालिटी है वो आपके मूड को भी प्रभावित करती है, आपके कंसंट्रेशन को भी प्रभावित करती है और इवेंचुअली जो है आपका परफॉर्मेंस भी है जो उससे प्रभावित होता है। आप प्रयास करें कि एक हेल्दी फूड हैबिट्स जो हैं बच्चों में डेवलप करने की और कभी भी अगर आप किसी सुपरमार्केट में अगर सब्जियां भी खरीदने जाते हो या खान पीन से संबंधित चीज़ें खरीदने जाते हो तो अपने साथ में बच्चों को ले जाने का प्रयास करें और उन्हें एनकरेज करें ज़्यादा से ज़्यादा जो हेल्दी स्टफ़ है वो अपने लिए रखें वो अपने भोजन के अंदर।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल हेल्दी खाएं, स्वस्थ रहें, चिंता बिल्कुल ना करें और परीक्षा की तैयारी करें। रिजल्ट अगर अच्छा आ गया है तो और आगे बढ़िए, अगर रिजल्ट में कुछ कमी रह गई है तो सुधारिए, चिंता करने की जरूरत नहीं है। टेंशन फ्री होकर और ऐसी एक्टिविटीज़ में शामिल हो जाइए। ज़रूरी नहीं है कि एक डिग्री या फिर ये भी ज़रूरी नहीं है कि मार्कशीट में आए हुए नंबर ही सब कुछ होते हैं। बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी भी रहे हैं जिनका रिजल्ट अच्छी नहीं रहे, लेकिन उन्होंने देश के लिए बहुत बड़ा नाम कर दिया। रास्ता कोई भी हो सकता है, सफलता के लिए सिर्फ और सिर्फ कागज़ मायने नहीं रखता, सफलता के लिए आपकी मेहनत मायने रखती है। आपको वो उन ऊंचाइयों तक ले जा सकती है जिसमें आप अच्छे हैं। इस इन्हीं प्रयासों में आप लगे रहिए। इसके अलावा चर्चा हम हर बार विजन एजुकेशन में करते हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स को लेकर। अगर आपको भी कोई सवाल पूछना है, अगर आपके भी जहन में कोई सवाल है, किसी विषय पर आप जानकारी चाहते हैं, एक्सपर्ट्स हर बार आते हैं। आप जब भी कार्यक्रम देखते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी प्रतिक्रिया दें, उस कमेंट को हम हमारे अगले एपिसोड में शामिल करेंगे ताकि आपकी परेशानी का हल हम भी ढूंढ सकें। फिलहाल आप दोनों इस पूरी चर्चा में शामिल हुए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। दर्शकों तक आपने महत्वपूर्ण जानकारियां पहुंचाई, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
पूरी चर्चा को आपने सार्थक बनाया। तो आज की विजन एजुकेशन कार्यक्रम में इतना ही। फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए एपिसोड में एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत और आप बने रहिए पत्रिका टीवी के साथ। नमस्कार।